चलिए मित्रों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में आपका India Education pathshala, जो कि आपके लिए प्रैक्टिस सेट और बहुत अच्छे से वर्ग तीन की तैयारी और सीटेट की तैयारी आपको करा रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमारे इस चैनल से जुड़े रहें, बहुत ही अच्छी आपके लिए तैयारी बहुत अच्छी होने वाली है ना। तो चलिए, जैसे कि आप जानते हो, इसके पहले भी मैंने हिंदी पेडागोजी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। चलिए अब हम आगे पढ़ते हैं, इन क्वेश्चनों को करते हैं। अगर आप नए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना। श्रवण कौशल में कितनी शक्तियाँ समाहित होती हैं? तो श्रवण कौशल में कितनी शक्तियाँ समाहित होती हैं आपको बताना है, एक, पाँच, तीन या दस। तो यहाँ पे इसका उत्तर बताना है आपको। तो क्या होगा इसका उत्तर? तो इसका उत्तर यहाँ पे हो जाने वाला है एक, है ना। श्रवण कौशल में कितनी शक्तियाँ समाहित होती हैं? तो एक शक्ति समाहित है। इसके बाद में दूसरा देखते हैं, श्रवण सामग्री। श्रवण यानी सुनना, है ना। सुनने वाली सामग्री खालिस्तान स्थितियों में उपलब्ध हो सकती है, दो, चार, तीन, पाँच। तो आपको बताना है यहाँ पे उत्तर क्या होगा, यहाँ क्या होगा? तो इसका उत्तर हो, हो जाएगा तीन। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। श्रवण कौशल एक खालिस्तान प्रक्रिया है, बताना है आपको, सजीव है, अनोखी है, सोद्देश्य है या इनमें से कोई नहीं है। तो यहाँ पे उत्तर बताना है आपको, क्या हो जाएगा इसका उत्तर? तो आपको बता दें इसका उत्तर, उत्तर हो जाएगा सो उद्देश्य। सो उद्देश्य श्रवण, श्रवण कौशल जो होता है सो उद्देश्य होता है, क्योंकि सुनना कौशल सबसे पहला कौशल है और ये सबसे इंपॉर्टेंट कौशल है। अगर सुनना कौशल, अगर सुनोगे नहीं तो सारी चीज़ें आप दूसरे कौशल कर नहीं पाओगे, है ना। तो सुनना कौशल बहुत सोद्देश्य है। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन के ऊपर और बढ़ते हैं। भाषा शिक्षण में पहले कौन सा कार्य करना चाहिए? तो आपको बताना है लिखना, बोलना, सुनना, पढ़ना। तो आपको बताना है यहाँ पे भाषा कौशल में सबसे पहला कार्य कौन सा करना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे मौखिक, है ना। मौखिक भाषा शिक्षण में पहले कौन सा कार्य करना चाहिए? तो मौखिक कार्य करना चाहिए। चलिए अब दूसरा अगला क्वेश्चन देखते हैं। मौखिक भाव प्रकाशन में कितने उपादानों का होना अनिवार्य है? कितने? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका जो आंसर हो जाएगा यहाँ पे दो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दो यहाँ पे आंसर इसका हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। स्वतंत्र मौखिक कार्य किसे कहते हैं? तो स्वतंत्र मौखिक कार्य किसे कहते हैं? कला, लिखना, पढ़ना या कोई नहीं। तो आपको आंसर यहाँ पे बताना होगा। जो स्वतंत्र मौखिक कार्य होता है वो होता है अपना कला। क्या होता है? कला होता है।
अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मौखिक अभिविन्यास ओ सॉरी अभिव्यक्ति का कौशल किस श्रेणी का माना जाता है? तो मौखिक अभिव्यक्ति का कौशल किस श्रेणी का माना जाता है? निम्न श्रेणी का, मध्यम श्रेणी का, उच्च श्रेणी का, इनमें से कोई नहीं। तो आपको आंसर बताना होगा, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा, उच्च श्रेणी। अगला क्वेश्चन को हम ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं। मौखिक अभिव्यक्ति अधिक है, अधिक खालिस्तान है, है ना। तो मौखिक अभिव्यक्ति खालिस्तान है, सरल है, सुविधाजनक है, सरल व सुविधाजनक है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा, सरल और सुविधाजनक यहाँ पे हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सरल और सुविधाजनक हो जाएगा। चलिए मित्रों, अब दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको पेडागॉजी से रिलेटेड दे रहा हूँ, आपकी बहुत हेल्प मिलने वाली है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखे जाएंगे, कठिन जरूर लग रहे होंगे परंतु ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों को आप लगातार पढ़ें और अच्छी तैयारी आप करते रहें। चलिए नौवां क्वेश्चन देखते हैं। मौखिक कार्य में खालिस्तान का भी महत्वपूर्ण स्थान है। तो हाँ बताना होगा कथोपकथन या विशेषज्ञ मूल्यांकन या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से आपको उत्तर बताना है क्या होगा। मौखिक कार्य में कथोपकथन ये उपयोगी है, यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा पहला, कथोपकथन का भी महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दसवां क्वेश्चन है, मौखिक भाव प्रकाशन के साधन हैं। तो सत्संग, संवाद पाठ, नाटक प्रयोग या उपरोक्त सभी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। जो मौखिक भाव प्रकाशन के साधन जो होते हैं वो सत्संग होगा, संवाद पाठ होगा और नाटक प्रयोग, ये सभी होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लिए। क्वेश्चन समझना है, वाचन, वाचन वह क्रिया है जिसमें प्रतीक, ध्वनि और अर्थ साथ साथ चलते हैं। वाचन संबंधी यह परिभाषा किसने, किसकी है, आपको यहाँ पे बताना होगा। किसकी है परिभाषा? डॉक्टर पांडेय की या प्रो रमन बिहारी लाल की या डिसेंट की या एस के देश पांडे की। तो आपको बताना है इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपका ग्यारहवीं का, किसकी है ये? तो ये इसका आंसर हो जाएगा पहला। क्या हो जाएगा इसका आंसर? पहला हो जाएगा डॉक्टर पांडे की। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वाचन कितने प्रकार के होते हैं आपको बताना है। आप वाचन कितने प्रकार के होते हैं, बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है ये, है ना। वाचन कितने प्रकार के होते हैं? तो वाचन जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, वाचन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। अब तेरहवें क्वेश्चन में बढ़ते हैं। स्वसर वाचन कितने प्रकार के होते हैं बताना है आपको। स्वसर वाचन कितने प्रकार के होते हैं? पाँच प्रकार के, आठ प्रकार के, दो या दस। तो जो स्वसर वाचन होता है वो आपका दो प्रकार से होता है। ठीक है, याद रखेंगे, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सामूहिक वाचन तथा व्यक्तिगत वाचन किसके वाचन वाचन कहलाते हैं? तो ये स्वसर वाचन, मौन वाचन, गहन अध्ययन या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर आपको बताना होगा क्या होगा। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा चौदहवें नंबर का पहला इसका उत्तर हो जाएगा स्वसर वाचन। सामूहिक वाचन और व्यक्तिगत वाचन किसके वाचन कहलाते हैं? तो स्वसर वाचन कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। स्वसर वाचन, स्वसर वाचन में कौन सी अभिव्यक्ति सशक्त होने लगती है? तो यहाँ पे बताना है आपको क्या होगा इसका आंसर। स्वसर वाचन से कौन सी अभिव्यक्ति सशक्त होने लगती है? तो ये मौखिक इसका आंसर हो जाएगा, मौखिक इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस प्रक्रिया से छात्रों में योग्यता विकास तथा ज्ञानार्जन का विकास होता है? तो यहाँ पे आंसर आपको बताना होगा, स्वसर वाचन, गहन अध्ययन, मौन वाचन या व्यक्तिगत वाचन। तो इसका आंसर हो जाएगा गहन अध्ययन। क्या हो जाएगा? गहन अध्ययन। किस प्रक्रिया से छात्रों में योग्यता विकास तथा ज्ञानार्जन का विकास होता है? तो जो ज़्यादा गहन अध्ययन करेगा उसका विकास होगा, ठीक है। चलिए पठन से संबंधित एक क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पठन का अर्थ है, पठन का अर्थ है मौन वाचन, स्वसर व मौन वाचन या फिर स्वसर वाचन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर बताना है आपको क्या होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, स्वसर व स्वसर व मौन वाचन। स्वसर और मौन वाचन। पठन का अर्थ क्या होता है? स्वसर और मौन वाचन होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। शब्द पठन व शाब्दिक पठन है, शब्द पठन व शाब्दिक पठन है एक ही प्रत्यय है या मौन पठन है, वर्ण पठन है या शाब्दिक पठन है? तो इन चा, चारों में से आपको उत्तर बताना है क्या होगा। तो ये हो जाएगा अपना मौन पठन। क्या हो जाएगा? मौन पठन यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ लेते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लेके आया हूँ मैं। बालक चित्र के नीचे लिखे हुए शब्दों को जोर से पढ़ता है, यह क्रिया किस पठन के अंतर्गत आती है? तो आपको बताना है, क्या बताना है कि बालक चित्र के नीचे लिखे हुए शब्दों को जोर से पढ़ता है, तो यह क्रिया किस पठन के अंतर्गत आती है? बताइए किस पठन के अंतर्गत आती है? तो ये होगी आपका पहला शब्द पठन के अंतर्गत आता है, ठीक है, शब्द पठन के अंतर्गत आता है ये क्रिया। अब इसके बाद में बीसवां क्वेश्चन देखिए, पठन की वह महत्वपूर्ण क्रिया जिसमें जिसमें पाठन लेखन के विचारों को आत्मसात कर लेता है, वह है सृजनात्मक पठन, चिंतनात्मक पठन, शाब्दिक पठन या मौन पठन। तो इसका आंसर आपको बताना है क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर का हो जाएगा चिंतनात्मक पठन। क्या हो जाएगा? चिंतनात्मक पठन इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखित भाषा की अंतिम इकाई क्या है भाई? बताना है आपको। लिखित भाषा की अंतिम इकाई वर्ण है, व्यंजन है, ध्वनि है, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा पहला आपका वर्ण, है ना। भाषा की अंतिम इकाई क्या है? तो वो है आपका वर्ण है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम और समझते हैं अगला क्वेश्चन, बाईसवां क्वेश्चन, लिखित भाषा के अंतर्गत भाषा किस रूप में रहती है? आपको बताना है। जो लिखित भाषा के अंतर्गत भाषा किस रूप में होती है, रहती है? स्थायी रूप में, अस्थायी रूप में, उपरोक्त दोनों रूपों में या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा स्थायी रूप में। पहला इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा स्थायी रूप में, है ना। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, लगातार आपको मैं बहुत अच्छे अच्छे प्रैक्टिस सेटों में क्वेश्चन दे रहा हूँ। और आपसे निवेदन है कि हर प्रैक्टिस सेटों को अच्छे से पढ़िए और क्वेश्चनों को आप ध्यानपूर्वक लगाइए। अब बहुत कम समय बचा हुआ है, लगातार प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस हम चलते जाएंगे, है ना। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन को लेकर आया हूँ और कम समय में अपन बहुत सारे क्वेश्चन को आप समझ सकते हैं। श्रुत लिपि की कितनी विधियाँ हैं? पाँच हैं, चार हैं, आठ हैं, तीन हैं। तो इसका उत्तर बताइए क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका चार हैं। कितनी हैं? चार हैं। श्रुत लिपि की कितनी विधियां हैं? तो चार विधियां हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मौखिक और लिखित कितने किसके रूप हैं? हिंदी, समाज या भाषा या कोई नहीं। तो आंसर बताना इसका क्या होगा? तो ये इसका हो जाएगा भाषा। क्या हो जाएगा? भाषा इसके आंसर हो जाएगा। मौखिक एवं लिखित किसके रूप हैं? तो भाषा के रूप है, है ना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लेखन कौशल में लेखन अभ्यास कराना कौन कौन सी अवस्था कहलाती है? कौन सी अवस्था कहलाती है? तो पच्चीस में देखेंगे, पच्चीस का आ जाएगा सी, ठीक है, क्या आ जाएगा? सी, चतुर्थ, चतुर्थ, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लेखन कौशल में श्रुतलिपि प्रतिलिपि कौन सी अवस्थाओं की विधियां कहलाती हैं? तो क्या होगा इसका आंसर बताइए। इसका आंसर हो जाएगा तीसरा डी, तृतीय, तृतीय, ठीक है, तृतीय अवस्था। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अधोलिखित में लेखन का प्रकार है पत्र लेखन, निबंध लेखन, कहानी लेखन या उपरोक्त सभी। आपको आंसर बताना है क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अधोलिखित में से लेखन का प्रकार पत्र लेखन है, निबंध लेखन है, कहानी लेखन, ये तीनों ही चीज़ लिख सकते हैं। उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अट्ठाईसवें नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस कौशल में दक्षता प्राप्त करना कठिन होता है? सुनने के कौशल में, बोलने के कौशल में, पढ़ने के कौशल में या फिर लिखने के कौशल में? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, लिखने के कौशल में दक्षता प्राप्त किया। निम्नलिखित में से कौन कौशल दक्षता प्राप्त करना कठिन होता है? तो कठिन लिखने के कौशल में दक्षता प्राप्त करना कठिन हो जाता है। तो देख पा रहे हैं आप, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। बहुत बेहतरीन संग्रह था, है ना, अच्छा संग्रह था। हर टॉपिक को कवर करूंगा मैं, हर प्रैक्टिस सेट को आप ज़रूर पढ़ें। बहुत अच्छी तैयारी आपकी यहाँ पे यहाँ से होने वाली है। बहुत अच्छा संग्रह ये था। चलिए दोस्तों, अगले ऐसे ही वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। Thank you.